आज मैं बात करूँगी हरश्रृंगार पारिजात के बारे में। इसे रात रानी भी कहा जाता है और देखिए ये गमले में लगा हुआ है और एक कारण यह भी है इस वीडियो बनाने का, क्योंकि कुछ समय पहले ये मेरा जो हरश्रृंगार का पौधा है कुछ इस तरह से फूल दे रहा था और बहुत ही अच्छा फूलों से भरा हुआ पौधा और हरा भरा पौधा था और बहुत ही अच्छे इसमें फूल आते हैं। इसकी पत्तियों से लेके फूल टहनियाँ तक इसके इतने लाभकारी होते हैं कि इसके क्या ही कह सकते हैं। यह एक घर में लगाना इसके लिए मतलब एक घर में हम जब इस पौधे को लगाएँगे तो बहुत ही शुभ पौधा होता है, बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसके फूल पत्तियाँ अधिकतर सब औषधि और जड़ी बूटियों के काम में आती है। साथ ही यह पौधा जो वास्तु के हिसाब से भी बहुत अच्छा माना गया है। तो ये पौधा मेरे घर में था और बहुत ही अच्छे फूल दे रहा था और इसको रात रानी, पारिजात, हरसिंगार और भी कई नामों से जाना जाता है। लेकिन जैसे ये सितंबर अक्टूबर माह की क्लिप है, जैसे कि सीधा एक साल अब होने को आ जाएगा कुछ ही महीनों में, तो बस उसके बाद ही इसमें इस तरह के फूल तो दे ही रहा था। जब सीधे सर्दियाँ आना स्टार्ट होती हैं ना, तो सर्दियों में धीरे धीरे इसकी ग्रोथ रुक जाती है और साथ ही इसकी जो फ्लावरिंग है वो भी ख़त्म हो जाती है और इसकी ग्रोथ भी रुक जाती है, क्योंकि यह गर्मियों वाला पौधा है। इसको ठंडा और गर्म मौसम मतलब बहुत अच्छा लगता है, पर ज़्यादा सर्दी और ज़्यादा गर्मी यह पौधा सहन नहीं कर पाता है। तो इसी तरह जब सर्दियाँ आई तो सर्दियों के कारण मेरा पौधा कुछ थोड़ा सूख भी गया था। वापस इसने थोड़ा सा फिर से नई ग्रोथ स्टार्ट ही की थी, लेकिन गर्मियों के कारण यह फिर से सूख गया। तो आज मैं आपको लाइव दिखाऊँगी कि किस तरह से मैंने, लाइव तो नहीं बट आपको इस तरह से दिखाऊँगी वीडियो में कि आप देख सकते हैं पूरा मेरा पौधा है जो पूरी तरह से सूख चुका है। और इसके अब हरा करने के लिए, मतलब इसको वापस से इसको दोबारा हरा भरा करने के लिए हम इस पर क्या उपाय करें कि जिससे ये फिर से हमारा हरा भरा और घना पौधा फिर से बन जाए। और जैसे कि इसमें फ्लावरिंग का सीज़न होता है सितंबर अक्टूबर, तो ये वापस से इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाए। तो चलिए एक वीडियो बना रही हूँ आपके लिए, आशा करती हूँ बहुत ही वीडियो आपके लिए होपफुल होगा और लाभदायक रहेगा आपके लिए। जब आपके इस तरह से पौधे मर जाते हैं तो आप क्या उपाय करें इस पर कि जिससे ये फिर से हरा भरा और हो जाए। तो इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें मार्केट का कुछ भी नहीं लेके आना है, जो भी है हमारे घर में किचन में ही मिल जाएगा और इसको हम अपने गार्डन में यूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने लिया है बेकिंग सोडा और ये एक लिक्विड हैंड वॉश है, इसको हमें लेना है और हम अपने जो पेड़ है, अपने जो सूखे मुरझाए मरे हुए पेड़ हैं जिनकी नई ग्रोथ लानी है, उसके लिए हम इसके लिए एक एक ऐसी चीज़ बनाएँगे जिससे कि हमारा पौधा फिर से हरा हो जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक लीटर पानी लिया है, जिसमें मैंने एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा लिया है। वही बेकिंग सोडा होता है जो हमारी किचन में आराम से घर में मिल जाता है, इसको हमें बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है और नहीं भी है तो आप बाहर से ले आइए, कोई दिक्कत नहीं है।
और बेकिंग सोडा लेना है एक चौथाई और लिक्विड हैंड वॉश लेना है। कोई भी लिक्विड हैंड वॉश ले लीजिए। इसका वन ड्रॉप मतलब एक बार में जब हम इसको दबाकर जितना निकला है बस उतना ही लेना है हमको। और उतना लेने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अच्छे से इसे मिला लीजिए और मिलाने के बाद इसे अच्छे से हिलाएँगे, डुलाएँगे और इसको हम तैयार कर लेंगे अपने पौधों में डालने के लिए। तो यहाँ हमारा लिक्विड बन कर के तैयार हो गया। एक स्ट्रॉन्ग लिक्विड पावरफुल बन कर के तैयार हुआ है। इसे हम अपने पौधों पर स्प्रे करेंगे और साथ ही हम इसे थोड़ा सा उनकी मतलब जो मिट्टी है उसमें भी डालेंगे। अगर कोई भी किसी भी तरह का फंगस लगा हुआ है या हमारे पेड़ की ग्रोथ रुक गई है, पत्तियाँ इसकी झड़ गई हैं, किसी भी plant पे हम इस पर स्प्रे करेंगे तो इसका स्प्रे करेंगे तो ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट देता है, बहुत ही लाभदायक होता है। तो आपके सामने लाइव देख रहा है कि मैं आपके सामने वीडियो बना रही हूँ। यहाँ पर कोई भी ग्रोथ नहीं हुई है पौधे में और ये मेरा हरश्रृंगार का ही पौधा है जो गर्मी के कारण सूख गया था और साथ ही ये भी हो सकता है कि इसकी मिट्टी में कोई फंगस लग गया है या कोई भी और भी कोई दिक्कत हो सकती है तो इसके लिए मैंने यहाँ बेकिंग सोडा इस्तेमाल किया है। ये बहुत ही अच्छा होता है हमारे plant के लिए, लेकिन लिमिटेड मात्रा में ही हम इसका उपयोग करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है। साथ ही मेरे सामने एक और पौधा दिख रहा है, यह मोगरा का पौधा है। बहुत अच्छी फ्लावरिंग आने के बावजूद भी यह पौधा सूख गया और ये बिल्कुल स्ट्रेस में ही चला गया और ये दोनों ही पौधे मेरी गर्मियों में ख़राब हो गए। तो मैं इन दोनों ही पौधों पर इसका इस्तेमाल करके दिखा रही हूँ, खासकर हर सिंगार और मोगरा। मोगरा बहुत टाइम लेगा ग्रोथ करने के लिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सूखा हुआ है और harshigar में थोड़ी उम्मीद लग रही है कि ये बहुत जल्दी इसे तैयार होकर नई पत्तियाँ ग्रोथ करेगा। तो बस इसको मैं इस पर स्प्रे कर दूँगी और इसकी डालियों पे भी स्प्रे करूँगी क्योंकि यह पौधा डेवलप हो रहा था बट किसी कारणवश हो नहीं पाया था। पर देखिए ये मेरा कम से कम पंद्रह से बीस दिन का रिज़ल्ट है जिसमें इस पौधे ने फिर से नई पत्तियाँ लाना स्टार्ट कर दिया और इस पर स्प्रे काम कर गया। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला मुझे देखने को। बस मैंने इसमें सिर्फ़ पंद्रह दिन में ही स्प्रे किया था, उसके पहले मैंने और दूसरा कुछ भी खाद नहीं डाला है। आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching my video.